हूं अर्पिता आर्य और आप देख रहे हैं news18 India पर अपना फेवरेट डिबेट शो हम तो पूछेंगे। बंगाल की ममता सरकार ने एक ख्वाब देखा। उस ख्वाब में अमित शाह आए, विप्लव देव आए, कैलाश विजयवर्गीय आए, मुकुल रॉय, दिलीप घोष और रूपा गांगुली जैसे BJP के नेता भी दिखे। ये सब बंगाल के 42 लोकसभा क्षेत्रों से rath yatra लेकर गुजर रहे थे। इस ख्वाब के बाद बंगाल सरकार थरथराने लगी, कांपने लगी। उसे लगा कि ये सभी अगर यात्रा और रैली निकालेंगे तो बंगाल का सामाजिक ताना-बाना छिन्न-भिन्न हो जाएगा, बंगाल सुलग उठेगा और हर तरफ चीख पुकार मच जाएगी। सरकार जगी और फौरन BJP की प्रस्तावित गणतंत्र बचाओ यात्रा पर रोक लगा दी। ममता सरकार ने इतनी भी हिम्मत नहीं दिखाई कि यात्रा संविधान से मिले हक के तहत निकले और उसमें शामिल लोगों को कानून का पालन करने को मजबूर किया जाए। आसान शब्दों में समझाने की कोशिश करूं तो BJP की rath yatra पर लगाई गई रोक और आज हाईकोर्ट की डबल बेंच के फैसले से ममता सरकार यही तस्वीर बनती है। Calcutta High Court से BJP की rath yatra को मंजूरी मिलना ममता सरकार के लिए बड़ा झटका है। हाईकोर्ट के इस फैसले के बाद BJP ने 22 दिसंबर से प्रस्तावित यात्रा की तैयारियां शुरू कर दी हैं। लेकिन BJP की rath yatra के बहाने बंगाल में जिस तरह की सियासत शुरू हुई उससे कई सवाल खड़े होते हैं जो आज हम तो पूछेंगे। हम तो पूछेंगे कि क्या Calcutta High Court का BJP की rath yatra से रोक हटाना ममता सरकार को तमाचा है? क्या सियासी दलों की रैलियां और यात्राओं पर रोक लोकतंत्र का गला घोटना नहीं है? क्या पश्चिम बंगाल में BJP के आभार से उभार ने टीएमसी को डरा दिया है? बंगाल में दौड़ेगा BJP का रथ? और इन सवालों पर हम बड़े पैनल से करेंगे बड़ी चर्चा, लेकिन पहले नजर पूरे घटनाक्रम पर।
तानाशाही पर करारा तमाचा है। ये हमारी rath yatra निकलेगी और rath yatra के माध्यम से हम ममता जी की तानाशाही को जनता के बीच में एक्सपोज करेंगे और हमें लगता है ये गणतंत्र बचाओ यात्रा बंगाल को बचाएगी और ममता जी के अंतिम यात्रा की नींव डालेगी।
हम तो पूछेंगे में बड़ी बहस, बंगाल में दौड़ेगा BJP का रथ।
Calcutta High Court has upheld the constitutional right of the Bharatiya Janata Party to conduct this rally to save democracy in the state of West Bengal.
জঙ্গলের রাজত্ব তো নয়, কেন জঙ্গলের রাজত্ব আজকাল অনেক ভালো, এরা ভালোকে খারাপ করছে।
साजिश करके जनतंत्र को, को किसी ने रोकना चाहे वो रोक नहीं सकता, यही ऐलान कोर्ट ने किया। मैं तो समझता हूं Mamata Banerjee को इसके लिए माफी मांगना चाहिए। ये जनता का विक्ट्री है, भाजपा का विक्ट्री है।
Calcutta high court की डबल बेंच से ममता सरकार को जबरदस्त झटका लगा है। हाईकोर्ट ने आज BJP को rath yatra निकालने की इजाजत दे दी। कोर्ट के फैसले को ममता सरकार के गाल पर तमाचा माना जा रहा है। खुफिया रिपोर्ट की आड़ में बंगाल सरकार ने गणतंत्र बचाने के नाम पर निकल रही यात्रा को रोक दिया था, लेकिन ममता सरकार की जिस दलील को सिंगल बेंच ने माना, डबल बेंच ने उसे नकार दिया।
विक्ट्री तो उस उस समय हो गया था जब Mamata Banerjee ने इस यात्रा पे रोक लगाई थी, तो मॉरल विक्ट्री उस वक्त हो गई था। अभी ये जुडिशियल विक्ट्री है और मैं आपको यकीन के साथ ये भी कहना चाहता हूँ, ये with due respect to Mamata Banerjee and her experience, her position, seniority, कि आ, बड़ा बेशरम सरकार है।
हालांकि Calcutta High Court ने BJP को रैली की इजाजत सशर्त दी है। कोर्ट ने कहा है BJP को यात्रा निकालने से 12 घंटे पहले इसकी जानकारी देनी पड़ेगी। जिस इलाके से यात्रा निकलेगी उसके एसपी को इसकी जानकारी भी देनी होगी। यात्रा से सामान्य ट्रैफिक पर असर नहीं पड़ना चाहिए। यात्रा की सुरक्षा के लिए पुलिस बल देना पड़ेगा। सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचने पर जिम्मेदारी यात्रा की होगी। आयोजकों को प्रशासन के आदेशों का पालन करना होगा।
आ, बहुत बहुत सिंपल कंडीशंस दिया गया है एंड वो कंडीशंस जो है कोई डेमोक्रेटिक प्रोग्राम के लिए ये प्रोग्राम लागू होता है एक पॉलिटिकल प्रोग्राम का ऊपर।
Rath yatra से सांप्रदायिक सौहार्द को खतरे वाले तर्क को BJP ममता सरकार के डर और निकम्मेपन से जोड़ रही है।
खुद ही तो मान रही है, हाईकोर्ट में जाके जवाब दे रही है कि लॉ एंड ऑर्डर हमारे पास है नहीं, हम संभाल नहीं पाएंगे। तो इस्तीफा क्यों नहीं दे देती? अगर इतने एक राज्य का लॉ एंड ऑर्डर संभाल नहीं पाती, वो देश का सपना देख रही है।
मन का डर है, उन्हें मालूम है कि अगर लोग बूथ तक पहुंचेंगे, वोट देंगे तो वो उनको हराएंगे और इसीलिए वो नॉमिनेशन तक को रोकने की कोशिश करते हैं।
ममता से मिठास बढ़ाने के चक्कर में लगी कांग्रेस भी रैली पर रोक के फैसले का बचाव नहीं कर पा रही।
कोई पॉलिटिकल पार्टी अपना कार्यक्रम सफल करने के लिए कदम उठाए तो उसको प्रतिबंधक नहीं होना चाहिए, ये तो हम लोग चाहते हैं। लेकिन ऐसा भी नहीं होना चाहिए जहाँ पर हमारा सोसाइटी में कोई कंट्रोवर्सी आ जाए, ट्रबल आ जाए।
ममता भले ही BJP की यात्रा को सद्भाव बिगाड़ने वाला माने, वो खुद इसे रावण यात्रा बताकर नफरत की सियासत करने की आरोपी हैं।
রাবণ যাত্রা যেদিন হয়ে যাবে তার পরের দিনই ওই রুট নিয়ে আমাদের ছেলে মেয়েরা পবিত্র রাস্তাকে পবিত্র করবে। পবিত্র যাত্রা, শান্তি যাত্রা, একতা যাত্রা হবে।
Calcutta high court से लगे झटके के बाद सवाल उठता है कि क्या बंगाल में BJP के उभार से घबराकर ममता ने rath yatra पर रोक लगाई थी?
अब सुनिए आज का सबसे बड़ा सवाल। हमारा सवाल है कि क्या बंगाल में BJP के उभार से घबराकर ममता ने rath yatra पर रोक लगाई थी? अगर आपका जवाब हाँ है तो एस टी पी स्पेस वाई लिखें, अगर आपका जवाब नहीं है तो S T P space N लिखें और अपनी राय 51818 पर भेजें। Twitter पर आप अपनी राय हैशटैग एस टी पी और हैशटैग ममता को झटका के जरिए दे सकते हैं। बड़ी चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में जुड़े हैं खास मेहमान अमीर हैद, अमीर हैदर जैदी, जो कि नेता है सीपीआई के, वो हमारे साथ होंगे स्टूडियो में ही। अवनिजेश अवस्थी आरएसएस के जानकार हैं, वो हमारे साथ होंगे। साथ ही साथ सुधांशु त्रिवेदी प्रवक्ता जो BJP के हैं, BJP का पक्ष रखेंगे, वो हमारे साथ हैं। फारूक खान, सोमनाथ सिंघा रॉय, माफ कीजिएगा राजनीतिक विश्लेषक है, पहले उनको इंट्रोड्यूस कर दूं, वो टीएमसी के भी पक्ष, वो विचारधारा से बहुत सहमति रखते हैं, उनसे उस मुद्दे पे भी सवाल पूछूंगी। और डॉक्टर फारूक खान वकील, वो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और सबसे पहला सवाल सोमनाथ सिंघा रॉय आपसे है कि क्या आप ये मानते हैं कि हाईकोर्ट के इस फैसले से ममता सरकार को तमाचा पड़ा है?
आ, तमाचा का मतलब नहीं समझ पा रहा हूँ मैं, क्यों कोर्ट का एक डिसीजन आया, फिर प्रधान विचारपति का पास अभी अपील करने का अभी भी टाइम है।
हम्म
आ, तो तमाचा का मतलब कोर्ट, यही कोर्ट ने डिसीजन दिया था जो गवर्नमेंट का साथ बैठना पड़ेगा। हमारा गवर्नमेंट लाल बाजार में BJP लीडर लोगों का साथ बैठा, वो लोग भी, भी कुछ ये टर्म्स एंड कंडीशन दिया था, उसको मानना था, BJP नहीं माना, फिर BJP कोर्ट में गया, फिर जज ने एक जजमेंट दिया, फिर कोर्ट में जाने के लिए रास्ता है।
हम्म
तो इसमें तमाचे का क्या बात है हमको पता नहीं है, लेकिन जब झटका का बात कर रहे हैं मैडम तब आ, मेरा लगता है आप किसका,
हम्म अच्छा, मतलब तमाचा वर्ड तो आप समझ रहे हैं ना? तमाचा वर्ड तो समझ,
नहीं नहीं तमाचा नहीं समझ रहा हूँ, तमाचा का मतलब नहीं समझ रहा, तमाचा का मतलब नहीं समझ रहा हूँ।
झटका, झटका समझ रहे हैं?
तमाचा कैसे होता है? त, नहीं नहीं तमाचा का मतलब क्या होता है? जो अभी राजस्थान इलेक्शन में BJP का तमाचा मारा, जो मध्य प्रदेश इलेक्शन में तमाचा मारा, जो तेलंगाना इलेक्शन में तमाचा मारा, उसको तमाचा कहते हैं।
हम्म
और इसको तो एक प्रोसीड्योर चल रहा है कोर्ट में, ये प्रोसीड्योर होते हैं। प्रोसीड्योर और तमाचा में फर्क BJP हमसे अच्छा जानते हैं। BJP जो प्रवक्ता है सुदर्शन त्रिवेदी जी को पूछिए, उनको मालूम है तमाचा किसको कहते हैं।
अच्छा सोमनाथ जी, सोमनाथ जी, एक केस नहीं है, इससे पहले कई उदाहरण हम देख चुके हैं। हर बार हाईकोर्ट को सामने आना पड़ता है और आपके फैसले को नकारती है हाईकोर्ट, साफ तौर पर फटकार लगाती है, अगर सीधे शब्दों में मैं कहूं। उसको क्या शब्द देंगे आप, क्या कहा जाए उसे?
नहीं मैं बता, राइट मैडम, फिर भी मैं भी दो तीन उदाहरण आपका सामने रखना चाहता हूं। जब दस हजार रुपया करके बीस हजार पैंडल को देने के लिए, पूजा कमेटी को देने के लिए बोला था, तब भी कोर्ट में गया था, कोर्ट बोला नहीं वो दस हजार रुपया देने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब सिंगूर के लिए चाषी का हक मांगने के लिए Mamata Banerjee ने हाईकोर्ट में गया था, डिसीजन हमारा अगेंस्ट में था, सुप्रीम कोर्ट में जाके Mamata Banerjee ने वही चासी का जो जमीन है सिंगूर में वो वापस किया। कुछ दिन पहले ये सब ये एक एक करके मैं अगर आपका सामने भी लिस्ट रखूंगा तो आपको भी मालूम पड़ेगा जो Mamata Banerjee, Mamata Banerjee का government हर टाइम, ये तो कोर्ट का एक प्रोसीड्योर है।
सुधांशु जी, सुधांशु जी, तमाचा भी नहीं है, झटका भी नहीं है, प्यार है ये कोर्ट का। एक मिनट जवाब ले लूं सुधांशु जी साथ में।
देखिए, वास्तविकता ये है, देखिए जो कुछ सोमनाथ जी बात कह रहे हैं बहुत आश्चर्यजनक है और विडंबनापूर्ण भी है।
जी सुधांशु जी।
अरे भाई, चुनाव की हार जीत यह लोकतंत्र का प्रोसीजर है। चुनाव एक निश्चित समय अंतराल पे होते हैं और कोई ना कोई दल जीतेगा, कोई ना कोई हारेगा, परंतु कोर्ट में जाना किसी मुद्दे को लेकर यह प्रोसीजरल नहीं है, यह परिस्थितिजन्य है, यानी यह सरकमस्टांशियल है।
हम्म
और उसके बाद एक नहीं अनेक उदाहरण ऐसे हैं। दुर्गा प्रतिमा के विसर्जन को लेकर तो हस्तक्षेप करना पड़ता है, रामनवमी के मुद्दे को लेकर तो हस्तक्षेप करना पड़ता है। जितने भी प्रकार के ये हिंदू पर्व आते हैं उसी पे आपकी सरकार क्यों खिलाफ हो जाती? चलिए उस पे हमने मान लिया आपका एक नजरिया है, सांप्रदायिक नजरिया, जिसकी वजह से आप एक संप्रदाय विशेष के पक्ष में और एक संप्रदाय विशेष के खिलाफ होते हैं। मगर ये तो राजनीतिक प्रक्रिया है। क्या किसी राजनीतिक दल को अपनी रैली निकालने का हक नहीं है?
छोटा राजनीति, छोटा राजनीति।
क्या राजनीतिक दल को अपनी यात्रा निकालने का हक नहीं है? और इस पे जो कुछ आपने आधार बनाने का प्रयास किया कोर्ट में, वो चारों खाने चित्त गिरा, क्योंकि कोर्ट ने कहा कि आप कोई सब्सटेंटिव एविडेंस यानी कोई एक तथ्यात्मक प्रमाण प्रस्तुत करने में पूरी तरीके से असफल रहे। तो मुझे लगता है कि इसके बाद अगर आपको उसके बाद भी तमाचे का अर्थ समझ में नहीं आ रहा है तो मैं मानता हूं कि ये समझ के आने के बावजूद ना समझ बनने की एक चेष्टा है जिसे देश की जनता भली भांति समझ रही
हम्म सोमनाथ जी,
हाँ, एक मिनट, हाँ, सुधांशु त्रिवेदी जी जब बोलते हैं तो सुनने में अच्छा लगते हैं। ये लोग जो पॉलिटिक्स के, कौन सा पॉलिटिक्स का बात करते हैं देश में, एक मिनट एक मिनट, कौन सा पॉलिटिक्स?
इसीलिए मैंने टोका नहीं उन्हें बीच में। हम्म हम्म
जो पॉलिटिक्स देश में हिंदू और मुस्लिम को अलग करते हैं, ये पॉलिटिक्स का बात लेकर जो पार्टी अभी भारत में नया एक उदाहरण स्थापन करना चाहते हैं, वो लोग पॉलिटिक्स का बात करते हैं। जो लोग कभी वो उसका अगेंस्ट में जो भी बोलेंगे उसका नहीं पाकिस्तानी बनाएंगे, नहीं तो बांग्लादेशी बनाएंगे, नहीं तो जमात का मुख बनाएंगे। सुधांशु त्रिवेदी जी इतना छोटा मत होइए, इतना सिर्फ पॉलिटिक्स, सिर्फ कुछ सीट के लिए अपनो खुद इतना नीचे क्यों गिर रहा है, कितना गिर रहा है?
सोमनाथ जी, कौन छोटा हो रहा है? एक बात बताइए, एक बात बताइए सोमनाथ जी, ये क्या लोकतंत्र का गला घोटना नहीं है?
मैं मैं वही बोल रहा हूँ, क्यों गिर रहा है? आप बोलिए, आप बोलिए, सेवेंटी परसेंट यहाँ पर, मैडम एक minute, give me give me just give me just give me give me one second ma'am, ma'am एक सेकंड, एक सेकंड, एक मिनट, एक मिनट, नहीं नहीं मैडम, मैडम, मैडम भूल, मैडम गलत, मैडम, मैडम, मैडम फिर भी, फिर भी बोल रहा
क्योंकि एक एक पार्टी, एक दल वहां रैली करना चाह रही है, उसको आप रोक रहे हैं, इसको क्या माना जाए? क्या ये लोकतंत्र लोकतंत्र का गला घोटना नहीं है? आप आजादी की बात कर रहे हैं अब।
है। एक मिनट, मैं एक जवाब देना चाहता हूं।
हूँ, गलत बोल रहे हैं आप। कुछ दिन पहले लाल बाजार में मीटिंग हुआ था, ले, एक मिनट, एक मिनट, कुछ दिन पहले लाल बाजार में मीटिंग हुआ था, वहां पर BJP का लीडरशिप गया था, गया था, गया था, वहां पर परमिशन नहीं देगा ऐसा कुछ नहीं बोला था।
अरे तो मीटिंग से नहीं सुन। हम्म
गवर्नमेंट ने भी कुछ जैसे ये लोग शर्त रखा है कोर्ट ने, ऐसा कुछ शर्त रखा था, बोला था यहाँ पर इलेक्शन, यहाँ पर गंगा सागर का मेला है, पूरा दुनिया से वही पुण्यर्थी आते हैं, हिंदू पुण्यर्थी यहाँ पर आते हैं, इसीलिए मना किया था यहाँ पर ये ये तो rath yatra नहीं है, वॉल्वो बस है। वॉल्वो बस में सब कुछ सुविधा है, सोने का, खाने का, पीने का, रहने का, सब कुछ बंदोबस्त है। इसको रथ मत कहिए तो अच्छा होगा सुधांशु द्विवेदी जी। यहाँ पर जो जो प्रॉब्लम है ये इसका साथ बात हुआ था, बोला था ठीक है 42 नहीं, आप लोग 16 दिन का जो यात्रा है वो कीजिए। ये लोग माना नहीं, कोर्ट में आया, कोर्ट डिसीजन दिया, फिर हम लोग कोर्ट में जाऊंगा, हम लोग बोलूंगा जो प्रॉब्लम है, हम लोग जो प्रशासन का जो प्रॉब्लम है
ठीक है सुधांशु जी, सुधांशु जी जवाब दे दीजिए, फिर मैं ठीक है सोमनाथ जी, सुधांशु जी को जवाब देने दीजिए।
देखिए मेरा ये
वो ममता गवर्नमेंट बताएंगे
सुधांशु जी बीस सेकेंड।
कहना है, जो अभी सोमनाथ जी ने कहा कि इतना छोटा मत होइए, जी मैं सिर्फ संक्षिप्त में बात कर रहा हूं, इतना छोटा मत होइए कि आप अमित शाह जी की रैली नहीं निकालने देंगे, इतना छोटा मत होइए कि मोहन भागवत जी का व्याख्यान नहीं होने देंगे, इतना छोटा मत होइए कि वोट बैंक के लिए आप कहेंगे कौन बांग्लादेशियों को हाथ लगा सकता है मैं देखूंगी, और इतना छोटा होके पलटी भी मत खाइए कि वही Mamata Banerjee जी दस साल पहले सोमनाथ चटर्जी जी के ऊपर लोकसभा अध्यक्ष के ऊपर फाइल फेंक रही थी, जो वाइसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल से लेकर आज तक के इतिहास की सबसे अभूतपूर्व घटना है।
कोर्ट में।
किस लिए? कि बांग्लादेशी घुसपैठियों के ऊपर बात करने की अनुमति नहीं मिल रही है, और आज दस साल बाद कहती है मैं देखती हूं कौन बांग्लादेशियों को हाथ लगाता है। ना इतना छोटा होइए ना इतनी पलटी खाइए।
हम्म ठीक है।
सुधांशु द्विवेदी जी, सुधांशु त्रिवेदी जी क्यों छोटा बोलना होगा?
सोमनाथ जी एक मिनट रोकूंगी, जैदी साहब भी हमारे साथ हैं।
क्यों मैं मैं एक सेकंड, एक सेकंड, क्यों मैं बोल रहा हूं?
जैदी साहब, सोमनाथ जी एक मिनट, अब आप ही नहीं बोलते रहेंगे, पैनल में और लोग भी हैं, मुझे उनको भी चर्चा में शामिल करना, एक मिनट दीजिए।
आपको पता है कि नहीं, इतिहास पता है कि नहीं, आपका चीफ मिनिस्टर
जैदी साहब, क्या ये जो खुफिया रिपोर्ट के आधार पर क्या रैली और यात्रा को रोक देना चाहिए या वहां सुरक्षा के इंतजाम और तगड़े करने चाहिए, क्या करना चाहिए?
देखिए, Mamata Banerjee को कल तक BJP वाले दुर्गा का अवतार कहते थे, आज क्या वो दुर्गा नहीं रही? ये तो BJP वालों को जवाब देना पड़ेगा। <clears throat> संविधान सारे राजनीतिक पार्टियों को रैली करने का, मैं उसी पे ही आ रहा हूं, मैं उस सीधे शब्दों में आ रहा हूं।
जैदी जैदी साहब, सवाल मैंने जो पूछा है बहुत सीधे शब्दों में, उसको हाँ उसी उसी को बता दीजिए।
अगर आप सुनने की, आप सवाल सुनने का अधिकार है तो जवाब सुनने की सलाहियत भी रखिए। सुन लीजिए, मैं जवाब दे रहा हूं,
सर, आप जो मैं सवाल पूछ रही हूँ उस पर जवाब दीजिए, मैं वही सुनना चाहूंगी, मेरे दर्शक भी वही सुनना चाह रहे हैं।
मैं उस पर ही जवाब दे रहा हूं। आप सल, आप, आप दर्शक सुनना चाहते हैं लेकिन आप नहीं सुनना चाहते। आप सब सवाल का जवाब सुनने की सलाहियत रखिए।
नहीं सर, आप सर 20 सेकेंड, मेरा सीधा सवाल, खुफिया रिपोर्ट आई, हाँ सुन लीजिए फिर से, शायद आप नहीं समझे हो।
मैं सीधा जवाब दे रहा हूं,
खुफिया रिपोर्ट के बाद क्या वहां पर सुरक्षा सही करनी चाहिए थी या फिर रैली को रोक देना चाहिए था, इस पर जवाब दीजिए।
मैं दे रहा हूं।
जी
संविधान सभी राजनीतिक दल को, संस्थाओं को, व्यक्ति विशेष को रैली करने का, धरना देने का अधिकार देता है। मसला यहां है कि दो फासिस्ट ताकतें आमने सामने, एक कहती है कि मैं रैली नहीं करने दूंगी, दूसरी कहते हैं नहीं करने दोगे तो हम ईंट से ईंट बजा देंगे। कोर्ट की भूमिका है, कोर्ट ने इजाजत दी है, सबको अधिकार है। लेकिन कल यही BJP जंतर मंतर पर सारे धरना प्रदर्शनकारियों को उठा के भगवा देती है, डंडा बजवाती है, एक्स सर्विसमैन पर डंडा बजवाती है।
सुधांशु जी, सुधांशु जी सहमत हैं आप?
तब इनका लोकतंत्र कहां गया था, कब संविधान कहां गया था, उसे भी अदालत से लड़के लिया गया था।
आ, जैदी जी,
तो यहां तो यह है कि जो फासिस्ट ताकतें हैं वो लोकतंत्र को कुचलना चाहती हैं, और ये
जैदी जी,
अवस्थी जी,
दोनों फासिस्ट ताकतें बंगाल के अंदर आमने सामने हैं, जो पूरा देश देख रहा है।
अर्पिता जी, अभी तो एक पक्ष आया सामने, लोकतंत्र में रैली करना, सभा करना, मोर्चा निकालना, ये तो सबका अधिकार है ही।
जैदी जी, हमारी सरकार
इससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण एक पक्ष है जो दर्शकों को मालूम होना चाहिए कि भारतवर्ष के इतिहास में स्वाधीनता के पश्चात पहली बार ऐसा हुआ कि नॉमिनेशन फाइल भी ऑनलाइन होगा, क्योंकि आप घर से बाहर नहीं निकल सकते, आप आप प्रचार क्या करेंगे, नॉमिनेशन तक नहीं कर सकते।
हम्म
ये सिर्फ हिंदुस्तान के एक राज्य पश्चिम बंगाल में हुआ Mamata Banerjee के। मैं आपको सही बता रहा हूं, आपने जैदी साहब सही कहा कि Mamata Banerjee से हमें किसी को भी ये उम्मीद नहीं थी। Mamata Banerjee ने 30 साल के वाम शासन को उखाड़ फेंका और अगर अब उसी रास्ते पर चल रही हैं या उससे भी ज्यादा खतरनाक रास्ते पर चल रही हैं तो जनता वही करेगी। तब किसी को उम्मीद नहीं थी। ये Mamata Banerjee उस समय कांग्रेस में थी, कांग्रेस से अलग हुई क्योंकि कांग्रेस और वामपंथी एक हैं। आज अगर Mamata Banerjee कांग्रेस के साथ खड़ी होती हैं तो वाम के साथ खड़ी होती हैं, वही एक पूरा चक्र है। ये जनता को समझ में आना चाहिए कि किस तरीके से आप सिर्फ नाम बदल करके वही शासन, वही कुशासन, वही नीतियां अपना करके देश की जनता को कब तक धोखा धोखा देते रहेंगे। कभी इससे उससे मिल जाए, उससे उससे मिल जाए, उससे उससे मिल जाए। एक पार्टी कांग्रेस से अलग होती है, एनसीपी बनती है, कांग्रेस के साथ सरकार बनाती है। सीपीआई से सीपीएम अलग होती है, दोनों मिलकर के रिपब्लिकन पार्टी और फॉरवर्ड ब्लॉक ये सब इकट्ठे हो जाते हैं वहां के। फिर इतनी सारी पार्टियां क्यों? ये सब जनता को निरंतर धोखा देने के लिए, जनता के वोटों को किसी तरीके से, कोई किसी तरीके दुकान चलती रहे, नेतागिरी चलती रहे, कार्यकर्ता नहीं है लेकिन नेता है तो उतनी उतनी पार्टियां भी बनेंगी।
हम्म ठीक है, ठीक है।
बात सारी ये है।
ये पूरा मुद्दा मैं आपको बता दूं कि खास तौर पर यहाँ पर मैंने, फारूक मैं आ रही हूँ आपसे ही, मैंने वादा किया था कि मैं ब्रेक से लौटूंगी तो आपके पास आऊंगी, मैं बाद में बताऊंगी। अब आप तो कानून के जानकार हैं, हाई हाई कोर्ट का जो फैसला आया है, एक सियासी दल जिसका बुनियादी हक जो है वो आज उसकी रक्षा हुई है, आज तो खुश होंगे आप।
बिल्कुल खुशी की बात है। मैं कब, आप ये कैसे आपने मान लिया कि मैं नाराज हूँ? आज मैं नाराज हूँ।
अरे मुझे पता है आप खुश हैं, इसीलिए मैंने पूछा, खुश तो होंगे ना आज आप?
देखिए अर्पिता, मैं आपको दो बातें बताऊं।
ये आज खुश है ना आप?
आप
खुशी आपकी देखनी चाहते हैं क्योंकि बहुत कम मौके मिलते हैं मुझे जब मैं आपको खुश देख पाऊं।
नहीं नहीं, आपने आपके खुशी के आपके क्वेश्चन आगे आपने क्वेश्चन मार्क लगा दिया था। नहीं नहीं, मैं बहुत खुश रहता हूं, मैं तो हमेशा खुश रहता हूं।
अरे क्वेश्चन मार्क तो एक एक पत्रकार के साथ साथ चलता है, हर चीज में हम क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं
मैं मैं, मैं
नहीं, क्वेश्चन मार्क नहीं था, एक्सक्लेमेटरी था वो
सर।
चलिए,
सर।
चलिए बोलिए फारूक जी।
नहीं नहीं, मैं तो बिल्कुल खुश हूं। मैं आपको जवाब दे दूं आपकी बातों का।
हम्म जी बिल्कुल।
मैं हाई कोर्ट के जजमेंट को पढ़ रहा था। हाई कोर्ट ने ये बिल्कुल इस बात का सम्मान करता हूं और हाई कोर्ट ने बहुत अच्छा किया कि हाई कोर्ट ने ये कहा कि आप आप किसी के लोकतांत्रिक अधिकारों का हनन नहीं कर सकते। लेकिन हाई कोर्ट ने दो तीन बड़े स्पेशल राइडर्स लगाए हैं। अगर आप देखेंगे, किसी भी प्रॉपर्टी का नुकसान हुआ तो उसकी भरपाई भाजपा को करनी पड़ेगी, ऑर्डर में लिखा है, अपनी बात नहीं कह रहा हूं।
और 12 घंटे पहले जहां जहां से निकलेगी वहां वहां सूचना दे, देना होगा।
हम्म
मेरे कहने का मतलब ये है, यही भाजपा के जो बंगाल के चीफ हैं मिस्टर घोष, मिस्टर घोष ने, अगर आपको याद हो, इन्होंने कहा था कि हम ये कर देंगे और बहुत ज्यादा वील्ड अटैक और थ्रेट दिया था लोगों को कि हम मार देंगे और ये कर देंगे वो कर देंगे।
हम्म सीधा जवाब नहीं दे रहे आप फारूक जी, सीधा जवाब नहीं दे रहे।
देखिए, राजनीतिक पार्टियों को बिल्कुल जन चेतना रैली, rath yatra सब, एक एक सेकेंड, एक सेकेंड,
अच्छा ये बताइए, इंटॉलरेंस, फारूक जी सुन, नहीं नहीं, आप आप ठीक है, आप मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
हाँ मैं अगर पूरी बात, अगर मुझे देखिए मैंने बहुत धैर्य रखा, मुझे पूरी बात
इंटॉलरेंस पे खून आपका खौलता था, इसको आप
अर्पिता जी,
कहने का मौका दे दे।
इंटॉलरेंस मा, मान रहे हैं या नहीं?
अर्पिता जी, अर्पिता जी,
आप कैंडल लेकर निकले क्या बाहर? क्योंकि मुझे नहीं दिखे आप।
एक छोटा सा सवाल मैं
देखिए मैं, देखिए नहीं नहीं नहीं, आप एक बात समझिए, नहीं नहीं देखिए मेरी बात सुनिए, मैं बताऊं, सुन तो लीजिए, आप मेरी, आप मेरी पूरी बात सुन लीजिए, मुझे बस 60 सेकंड अनइंटरप्टेड दे दीजिए, मैं पूरी बात कह देता हूं।
आपने ट्वीट किया क्या कोई? एक पार्टी का हक यहाँ पर रैली करने का हक उसका बनता है लोकतंत्र में, वो हक खत्म हुआ, आप आपने क्या किया? जी ठीक है, लेकिन मेरे सवाल का ही जवाब दीजिएगा सर।
देखिए मैं क्या कहना चाहता हूं, मैं ये कह रहा हूं बिल्कुल हक है। मैं कब, मैंने शुरुआत, मैंने, मैंने शुरुआत की कि ये लोकतांत्रिक मूल्यों को अब अपहोल्ड किया है हाई कोर्ट ने, बहुत अच्छी बात है।
हम्म हम्म
लेकिन आप देश को और आपको भी और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि ऐसी जन चेतना, rath yatra और रैलियों क्या हुआ है। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को ऐसी ही एक रैली निकली थी, क्या हुआ? भारत के लोकतंत्र पे कलंक लगा।
फारूक जी मैं रोकूंगी, मैं मैं रोकूंगी क्योंकि आप आप बात घुमाए।
ऐसी ही रैली निकली थी यहां वहां जहां पे क्या हुआ?
देखिए बंगाल में क्या अमित शाह की इससे पहले रैली नहीं हुई?
कलंक था नहीं। सुनिए, नहीं, क्यों आप 6 दिसंबर की बानवे में क्या हुआ था?
फारूक जी अमित शाह की रैली नहीं हुई? मोहन भागवत की रैली इससे पहले नहीं हुई?
नहीं, आप, मैं, मैं कब कह रहा हूं?
हुए कोई दंगे वहां पर?
ओहो, मैं, आप अर्पिता, रैली सबकी होनी चाहिए, रैली अमित शाह की भी होनी चाहिए, रैली राहुल गांधी की भी होनी चाहिए, ममता जी की भी होनी चाहिए, रैली पे कोई रोक नहीं है। लेकिन ये सेल्फ रिस्ट्रेंट BJP को अपने अंदर लाना पड़ेगा। सेल्फ रिस्ट्रेंट कहां पे है? अगर आप गुंडागर्दी करेंगे
ये ये एक
जी जी एक
अगर निकाल के और वहां
फारूक, फारूक,
मिनट फारूक जी सुन लीजिए
मारपीट
फारूक, फारूक,
जरा अवस्थी
करेंगे, चाहे वो तृणमूल के लोग हों, कांग्रेस के
फारूक, पांच सेकंड का एक सवाल। फारूक,
अवस्थी जी को सुन लीजिए एक
हों, भाजपा के हों,
फारूक,
मिनट फारूक।
किसी पार्टी के हों, अगर गुंडागर्दी अलाउड नहीं है।
फारूक, सिर्फ पांच सेकंड का एक सवाल है कि आज जो राइडर जिसका उल्लेख आप कर रहे हैं, ये हर राजनीतिक दल की रैली और जब भी कोई कार्यक्रम हो तो उस पर लागू होना चाहिए आपके हिसाब से कि जब भी सरकारी संपत्ति का नुकसान हो उसका भरपाई वो संस्था जिसकी वो रैली हो या मोर्चा हो वो करेगा?
जी
आप इसके समर्थन में हैं?
बिल्कुल,
तो फिर इसमें इसमें ऐसा है कि ये सिर्फ इसमें सिर्फ BJP के लिए तो नहीं है ना?
मैं बिल्कुल समर्थन में हूं, मेरे आंखों पे संघ का चश्मा नहीं लगा हुआ है, मैं बिल्कुल समर्थन करता हूं।
पहली बात तो ये है, पहली बात तो ये कि इसमें सिर्फ BJP को आइसोलेट नहीं कर सकते ना आप।
नहीं, पर ये, ये वाला ऑर्डर BJP के लिए है, ये वाला ऑर्डर BJP के लिए है, लिखा है पिटिशनर।
आपके आपके पूरे वक्तव्य से लगा कि ये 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 नहीं नहीं आपके वक्तव्य से ऐसा लगता है कि नहीं नहीं ये तो बहुत बड़ा राइडर लगा दिया और BJP के लिए चेतावनी है जैसे BJP BJP की रैली में ऐसा होता हो।
ना ना ना, ये संघ का, ये संघ का जो, संघ का जो ये संक्रमित मानसिकता का चश्मा है ना, ये निकालिए पहले, ये जो इन्फेक्टेड थॉट का चश्मा निकालिएगा।
मैं आपको मैं आपको मैं आपको कौन सी रैली के आपको कौन सी रैली का उदाहरण दूं फारूक साहब? आपको तो मालूम होगा ना कि डेनमार्क के कानून के बाद मुंबई में जो हिंसा हुई थी, मुंबई में जो हिंसा हुई थी उसका अंदाजा है आपको?
मैं आपको ऑर्डर दिखाता हूं, वहाँ BJP के लिए लिखा हुआ है, वहाँ BJP के लिए लिखा हुआ है ये बात, पेटिशनर में लिखा है। आप सुनिए, आप सावरकर, आप सावरकर को पूजने वाले लोग, आप क्या सिखाएँगे लोगों को?
डेनमार्क के डेनमार्क में बने एक कानून पर हिंसा मुंबई में हुई, बशीरहाट में हुई, मालदा में होती है हिंसा।
आप देश के गद्दार लोग, जो देश की गद्दारी की, जिन्होंने देश के फ्रीडम फाइटर, फ्रीडम फाइट में देश का विरोध किया, जो हिंदुस्तान का विरोध करते हैं, वो क्या सिखाएँगे?
आपने कभी कुछ नहीं कहा ना, कभी नहीं कहा कुछ आपने। वो सब कानून व्यवस्था बहुत बहुत बढ़िया थी, तब बहुत बढ़िया थी कानून व्यवस्था, बशीरहाट में बहुत बढ़िया थी, मालदा में बहुत बढ़िया थी, बीरभूम में बहुत बढ़िया थी, सब उस समय तो कानून व्यवस्था थी।
आप जैसे लोग जो जो देश के असल गद्दार रहे हैं और जिन्होंने देश को हमेशा नाकाम करने की कोशिश की है, जिन्होंने कभी भारत को नहीं माना, जो भारत के जो कॉन्सेप्ट ऑफ इंडिया को नहीं समझते हैं, आप ये संघ की संक्रमित मानसिकता का जब चश्मा हटाएँगे तो आपको सही दिखेगा।
उस समय BJP की कौन सी रैली निकली थी फारूक साहब? आप ये बताओ कि उस समय BJP की कौन सी रैली निकली थी जब बशीरहाट में हुआ था? अरे आप मेरे सवाल का मैं, आप फारूक साहब, दर्शक भी देख रहे हैं ना, दर्शक भी देख रहे हैं आपकी हिपोक्रेसी, आपकी हिपोक्रेसी देख रहे हैं कि डेनमार्क में एक कार्टून बनता है और मुंबई में उसकी हिंसा होती है, उसके लिए आपको कोई लोकतंत्र खतरे में नजर नहीं आता।
आपको प्रॉब्लम दर्शक देख रहे हैं, दर्शक आपको भी देख रहे हैं, मुझे भी देख रहे हैं। ये संघ विचारक एक नया, आप, आप ये कहा कीजिए कि आप भाजपा के सेकंड प्रवक्ता हैं।
यहां पर नॉमिनेशन तक, नॉमिनेशन तक ऑनलाइन भरने को कहा जाए, उसमें भी आपको लोकतंत्र खतरे में नहीं दिखाई देता,
आप ये संघ विचारक क्या होता है? संघ विचारक, संघ विचारक, ये क्या नया ड्रामा लगा रखा है?
उसमें भी
आप कहिए ये
ए,
लोकतंत्र खतरे में नहीं दिखाई देता
आप
एक मिनट चलिए मैं
ना।
सेकंड लाइन ऑफ
ठीक है दोनों लोगों को मैंने
ये जनता बताएगी ना आपको, जनता
रिस्पॉन्स है BJP के,
पूरा मौका दिया।
बताएगी आपको।
ठीक है सुधांशु जी सुधांशु जी क्या माना जाए कि यहाँ पर जो बढ़ती लोकप्रियता है BJP की उससे डर गई है ममता सरकार इसलिए रोक लगाया गया?
कहिए ना, हिम्मत से आइए, हिम्मत दीजिए। ये आप क्यों कहते हैं?
सीधा सवाल ये उठ रहा है क्योंकि।
ले लेना अपना। देखिए, बहुत स्पष्ट सी बात है, आज वस्तु स्थिति यह है कि हमारे दो सांसद हैं और बिल्कुल नगण्य सांसद और नगण्य विधायक हैं, फिर भी हमारे खिलाफ इतना माहौल।
जी।
ये तो सवाल टीएमसी से पूछना चाहिए। उसका कारण यह है कि अनेक उपचुनावों में भारतीय जनता पार्टी नंबर दो पे रही है, यहां तक कि पंचायत चुनावों में भी भारतीय जनता पार्टी नंबर दो पे रही है।
हम्म।
अभी कुछ आम चुनाव उपचुनावों में तो वामपंथी और कांग्रेस भी हमसे पीछे रहे हैं। इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि फारूक साहब बोल रहे थे, बहुत अच्छी बात है, मगर अवनीश जी ने भी कुछ चीजें याद दिलाई थी।
राइट।
चलिए, मालदा बशीरहाट आपको याद नहीं आ रहा है, रैली तो वो भी थी जिसमें दिल्ली के आजाद, बंबई के, सॉरी मुंबई के आजाद मैदान में जब अमर जवान ज्योति तोड़ी गई थी, तो वो भी रैली थी ना।
ये जो, ये जो एरोगेंस है ना आपका भाई सुधांशु भाई, ये जो एरोगेंस है ना, अभी यही एरोगेंस तीन चुनाव हरवा गया, हिंदी हार्टलैंड
तो अगर आप वो बात कहिए तो दोनों रैली की
फारूक जी
में तो हार
समान रूप से
जब
गए, अब बंगाल
आलोचना करिए।
आप बात कर रहे थे
में चले हैं।
और मैं
सुधांशु जी ने वहां आपको
देखिए, चुनाव
कह रहा हूं, हमारी
नहीं टोका।
लड़िए,
किसी रैली में कभी कुछ हुआ हो तो
गरिमा
राजनीति कीजिए,
बताइए।
बनाए रखिए थोड़ा फारूक
ये मत कीजिए।
अगर हमारी किसी रैली में किसी भी प्रकार का कोई अवरोध हुआ हो तो ये
जी थोड़ा शांत रहिए मैं आपके पास भी आऊँगी उनको बोल लेने दीजिए।
चलिए मुझे जवाब दीजिएगा।
राज्य सरकार की। अब मैं एक बात कहना चाहता हूं, देखिए, हाँ हाँ फारूक जी, मैं बिल्कुल जवाब दूंगा।
जी जी।
ये बंगाल की सरकार कह रही है कि इनको इंटेलिजेंस की रिपोर्ट थी। बंगाल की सरकार को इंटेलिजेंस रिपोर्ट पे कब से यकीन होने लगा? अरे जब एक प्रदेश नहीं, एक देश नहीं, चार चार देशों की इंटेलिजेंस रिपोर्ट ने कहा कि रोहिंग्या देश के लिए खतरा है, पर रोहिंग्या के पक्ष में रैली हो जाएगी।
अगर ऐसा डिबेट होगा तो मैं उठ के चला जाऊंगा मैडम। बंगाल को लेकर बातचीत हो रहा है, मेरा पास आप आ ही नहीं रहा है।
और मगर आप ये कहेंगे, अब इसमें आप कहेंगे हमें ऐसा लगता है कि इसमें हमारे लिए खतरा लग रहा है, इसलिए रैली नहीं होनी चाहिए।
ठीक है सुधांशु जी
और मैं पूछना चाहता हूं, ये समस्या जानते क्या है?
सोमनाथ जी ए, एक सेकेंड सोमनाथ जी।
देखिए, जो जो फारूक साहब ने कहा, ये समस्या जानते क्या है? अरे इन्होंने एक आइडिया ऑफ इंडिया की भी बात कही, मैं एक वाक्य पूरा कर लूं। अरे हम उस आइडिया ऑफ इंडिया के साथ हैं जो बंगाल की भूमि से शुरू हुआ था, जहां वंदे मातरम का उद्घोष यहां से हुआ था।
हम्म
हम उस आइडिया ऑफ इंडिया के साथ हैं जहां पर परमहंस रामकृष्ण कहते थे कि मैं भारत हूं, मैं
अरे नहीं नहीं, मैं इंटरफेयर नहीं करूंगा,
ठीक है सोमनाथ जी,
भारत हूं, पूर्वी और पश्चिमी घाट मेरे मेरे पैर हैं, मैं साक्षात भारत हूं।
मैं मछली बाजार बनाना नहीं चाहता हूं इसको।
मगर आप उस आइडिया ऑफ इंडिया के साथ नहीं हैं, आप सुभाष चंद्र बोस के आइडिया
सोमनाथ जी जवाब दे दीजिए, फिर मेरा एक एक सवाल
हो गया,
ऑफ इंडिया के साथ नहीं हैं,
है उस पर भी जवाब चाहूंगी मैं आपसे।
हो गया,
आज आप उस आइडिया ऑफ इंडिया के साथ हैं
सुधांशु जी एक मिनट,
राइट,
जो बांग्लादेशी घुसपैठियों को भारत में बुला कर रखना चाहता अपना वोट बैंक बना के।
एक मिनट, सुधांशु जी एक मिनट, सोमनाथ जी।
ओके ओके, अभी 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 मैं इंटरप्ट, हाँ, विदाउट इंटरप्ट मैं बोलना चाहता हूँ।
जी।
सुधांशु त्रिवेदी का पास मेरा एक ही क्वेश्चन है, अगर रोहिंग्या सब जंगी है तो बांग्लादेश में आपने रिलीफ क्यों सात हजार करोड़ का रिलीफ क्यों भेजा था वही रोहिंग्या के लिए? वो रोहिंग्या अगर इंडिया में आएगा तो वो जंगी हो जाते हैं, जब बांग्लादेश में रहते हैं वो शरणार्थी होता, होता है। अब दूसरा बात, ये आरएसएस प्रवक्ता ने जब बात कर रहा था ऑनलाइन में नॉमिनेशन पेपर, आपका तो अच्छा लगना चाहिए। मोदी जी डिजिटल इंडिया का बात करते हैं, ये डिजिटल इंडिया अगर हो गया तो आपके लिए तो अच्छा ही है, मोदी जी का काम हो रहा है तो इसमें प्रॉब्लम क्या है?
नहीं सोमनाथ, आप कहेंगे कि मैं बीच में बोल रहा हूं, मैं बाद में बोलूंगा, मैं बाद में बोलूंगा आपको, हाँ मैं बाद में बोलूंगा, बाद में ही बोलूंगा मैं।
दूसरा बात, ये कौन सा BJP का, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हमको हमको बोले प्लीज, हमको बोलने दीजिए
आप बोल लीजिए डिजिटल डिजिटल इंडिया का मैं बताता हूं
नहीं सोमनाथ
प्लीज, आप बाद में
अभी आपको।
जी सवाल आपने पूछ लिया, इनसे जवाब
बोलिए ना, बस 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 बस,
नहीं नहीं नहीं
भी ले लूं ना, साथ साथ जवाब लेते
ऐसा मत कीजिए,
सोमनाथ सिंहा
चलते हैं।
ऐसा मत कीजिए, नहीं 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 नो।
राय, डिजिटल इंडिया में, डिजिटल इंडिया में ऑनलाइन ऑनलाइन वोटिंग आप समर्थन करते हो? ऑनलाइन वोटिंग घर पे बैठ करके ऑनलाइन वोटिंग सपोर्ट करते हो?
अरे ऑनलाइन चाहते हैं ना आप, ऑनलाइन चाहते हैं ना, मोदी जी ने खुद बताया ना ऑनलाइन चाहिए, डिजिटल चाहिए, पूरा पूरा ये सब करने के लिए मोदी जी आपको तो खुश होना चाहिए, आपको तो खुश होना चाहिए, आपको तो खुश होना चाहिए।
घर से बाहर ना निकले व्यक्ति, टीएमसी के गुंडागर्दी के कारण घर से मतदाता ना निकले और घर से बैठ करके, घर से बैठ करके वोट डाल दे, इसका समर्थन कर रहे हो आज आप?
ये सब सुप्रीम कोर्ट नहीं माना, आपका ये भाषण सुप्रीम कोर्ट नहीं माना।
इसका समर्थन कर रहे हो ना आज आप? क्यों अभी आपने समर्थन किया ऑनलाइन वोटिंग का, ऑनलाइन वोटिंग का तर्क आपने दिया, ऑनलाइन नॉमिनेशन का तर्क दिया, तो अब ऑनलाइन वोटिंग भी होगी।
सुप्रीम कोर्ट बोला है पंचायत इलेक्शन ठीक ठाक हुआ, इसीलिए हुआ प्रधान और जो प्रेसिडेंट चुना हुआ था वो सब इलेक्टेड हुआ।
घर बैठे टीएमसी के गुंडे सड़कों पर घूमते रहेंगे और घर पे बैठ के ऑनलाइन वोटिंग हो जाएगी और Mamata Banerjee सत्ता से बाहर हो जाएंगी।
आपका ये बात, आप आरएसएस वाले और BJP वाले ने बैठे बैठे बात कर रहे हैं, लेकिन कोई सुप्रीम कोर्ट आपका बात नहीं माना, आपका बात नहीं माना। आप तो बोले आप और BJP एक साथ बैठे बैठे हम लोग को बोलने नहीं देते हैं, इसी का प्रॉब्लम है।
आपने ही कहा कि आरएसएस, आरएसएस प्रवक्ता, आपने कहा आरएसएस प्रवक्ता, भाई आपने आरएसएस प्रवक्ता का नाम लिया आपने, सोमनाथ सिंगापुर जी।
जब BJP बोलते हैं हम लोग चुप रहता हूं, जब मैं हम लोग बोलना चाहता करता हूं ये आरएसएस को ऐसे कर, डेफिनेटली आपने बोला है, आपने बोला है, मैं तो बताया आपका आंसर दे रहा हूं, लेकिन आप जब बोला तो मैं चुपचाप सुना ना।
तो ऑनलाइन, ऑनलाइन वोटिंग के समर्थन में है ना आज आप?
आप आदत डालिए, आप आदत डालिए ना, बाद में बोलिए ना, बाद में।
ऑनलाइन नॉमिनेशन का आपने समर्थन किया, ऑनलाइन नॉमिनेशन का समर्थन किया, ऑनलाइन वोटिंग का समर्थन कर रहे हैं आप।
ये तो, ये तो देखिए आप लोग को ना, आप लोग को देख के घृणा भी नहीं आते हैं, आप लोग को देख के घृणा भी नहीं आते हैं।
टीएमसी के गुंडे सड़कों पे घूमते रह जाएंगे, ऑनलाइन वोटिंग से Mamata Banerjee बाहर हो जाएंगी सत्ता से इसी चुनाव में।
इतना चमचागिरी, इतना दादागिरी, दादागिरी हर जगह आप लोग करते हैं। आप लोग को देख के घृणा भी नहीं आते हैं हम लोगों को।
आप समर्थन करिए ना आज, आप समर्थन करिए कि ऑनलाइन नॉमिनेशन हो सकता है तो ऑनलाइन वोटिंग भी होनी चाहिए।
ये आरएसएस डेफिनेटली, आप जब बोला है मैं चुपचाप सुना ना, आप जब बोला है मैं चुपचाप सुना है, आदत डालिए, आपका आदत भी नहीं है, आप लोग को तो घृणा का जग भी आप लोग नहीं है। जब आपने बोला है मैं चुपचाप सुना था, जब मेरा बोलने का आया सुधांशु त्रिवेदी जी आपको ऑर्डर किया, आप ही बोलना चालू कर दीजिए।
अच्छा ठीक है जैदी साहब, जैदी साहब, जैदी साहब, क्या आपको वाकई लगता है कि बंगाल में ऐसे अगर रैली हो जाती तो वहां पर जो सांप्रदायिक सद्भाव है उसको खतरा हो सकता था?
सब इडियट, ये सब आरएसएस वाले घृणा का जोग भी नहीं है।
देखिए ऐसा है, गैर पंजीकृत आदमी, गैर रजिस्टर्ड आदमी जो इस हिंदुस्तान में रजिस्टर्ड ही नहीं है, वो इसी तरह की बातें करते हैं। तो इनका पंजीकरण तो है नहीं, रजिस्टर्ड ही नहीं है। सभी विश्वविद्यालय, पासपोर्ट, ले लाइसेंस, तमाम चीज़ें ऑनलाइन हो रही हैं। तो नॉमिनेशन में लोकतंत्र ऑनलाइन हो रहा है तो उसमें लोकतंत्र खतरे में वो मुझे
जैदी एक
नहीं है, वाह, आज सीपीआई का ऑफिशियल स्टैंड मालूम चल गया कि ऑनलाइन नॉमिनेशन जो है वो उसमें लोकतंत्र खतरे में नहीं था।
नजर नहीं आता, वो मुझे नहीं आता, वो मुझे नहीं जाता। भाई पहले रजिस्टर्ड करो इन्हें, पहले तो तुम पंजीकृत नहीं हो, पहले तो आप हिंदुस्तान में पंजीकृत नहीं हो, आप तो पंजीकृत नहीं, मैं यहाँ पंजीकृत हूँ।
दिस ऑफिशियल स्टैंड, आपकी breaking news है। आप तो चीन में है ना, आप भी, आप भी नहीं हो, आप तो चीन में है, आप तो, आप तो चीन और रूस में है आप तो।
नहीं, आप पंजीकृत नहीं हो, नहीं, गैर रजिस्टर्ड लोग हो, मेरे दांतों में परेशानी है, मैं ज्यादा नहीं बोल सकता।
हाँ, हंसी आ गई ना आपको, हंसी आ गई, हंसी आ गई ना आपके, आपके तो दांतों में, अरे दांतों में हंसी, दांतों में दर्द की वजह से तो हंसी कम आनी चाहिए, फिर भी आ गई आपके पास, फिर भी आ गई आपको हंसी, फिर भी आ गई।
तो बेहतर यह है कि आप पंजीकृत नहीं हो, गैर रजिस्टर्ड लोग हो, गैर रजिस्टर्ड लोग हो। अब सुन लीजिए, मैं सुन मैं सुन बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, मैं मैं बता रहा हूँ, सुन लीजिए, सुन लीजिए।
पीछे आपके दफ्तर में पीछे कार्ल मार्क्स, स्टालिन और लेनिन की फोटो लगी होती है, पुश्किन की लगी होती है, किसी भारतवर्ष के महापुरुष की कोई तस्वीर नहीं है वहां पर।
मैं कबीर को, मेरा कबीर आदर्श है, मौलाना हसरत मोनी मोहानी आदर्श है, मेरा महात्मा गांधी आदर्श है, कार्ल मार्क्स मेरे आदर्श नहीं है, कार्ल मार्क्स मेरा आदर्श नहीं है, क्लियर कहता हूँ, ऑन ईयर कह रहा हूँ।
आहा, अरे आ, अरे आपके दफ्तर में आपके दफ्तर में किसकी तस्वीर लगी हुई है? किसकी, किसकी, किसकी तस्वीर लगी हुई है? किसकी तस्वीर लगी हुई है?
मेरे यहाँ कबीर आदर्श है, हसरत मोहानी आदर्श है, सुरैया तैयब आदर्श है, सी आर राजेश्वर राव आदर्श है,
अरे किसकी तस्वीर लगी हुई है? किसकी तस्वीर लगी हुई है? किसकी तस्वीर लगी हुई है? किसकी तस्वीर लगी हुई है?
जैदी साहब एक मिनट, जैदी साहब,
समझ गए, ये नहीं है। अब सुन लीजिए मेरी बात, मसला ये है, सुन लीजिए मैं आपको बताऊं, जब हम वहां हुकूमत करते थे तो ये नक्सलवादी इनके आदर्श हुआ करते थे, उनकी गोद में बैठे थे।
कौन?
Mamata Banerjee इनकी आदर्श होती थी, वो इनकी गोद में बैठी थी। आज ये दोनों इनके लिए अछूत कैसे हो गए? वनवासी कल्याण आश्रम के अंदर जो ये नक्सलवादी पार्टी हैं, जब उनके साथ मिलकर ये बंगाल के अंदर जंग, जंगल राज स्थापित करा रहे थे, तब इन्हें शर्म नहीं आ रही थी, तब ये ममता इन्हें दुर्गा
बंगाल में जंगल राज?
जैदी साहब एक सेकेंड, जैदी साहब
का अवतार नजर आ रही थी। आज ममता
ये
एक मिनट, एक मिनट,
वो दुर्गा की अवतार है तो ये राक्षस है जिनका वो वध करना चाहती है।
बिल्कुल जैदी साहब, जैदी साहब, जैदी साहब रा, राइटर्स बिल्डिंग से, राइटर्स बिल्डिंग से बाल पकड़ करके खींचा गया था।
सीधे सीधे बात है। कल तक जो इनके लिए थी, और रैली की बात करते हो, बुलंदशहर के अंदर सौ आदमी आते हैं तो आप एक पुलिस अधिकारी का कत्ल कर देते हैं, बदायूं के अंदर
Mamata Banerjee को लाइट
जैदी साहब,
पचास आदमी आते हैं तो जंगल राज स्थापित हो जाता है।
लाल बाजार, लाल बाजार में राइटर्स बिल्डिंग से बालों से पकड़ करके खींचा गया था।
तो इन्हें रैली की अगर परमिशन नहीं मिल रही तो इनका चरित्र सही होना चाहिए।
तो हम उस हिंसा का विरोध करते हैं, बिल्कुल खुलेआम विरोध करते हैं ममता।
जैदी
बुलंदशहर के अंदर नजर आए ना आपके पचास आतंकवादी
और वही अगर वही Mamata Banerjee आज कर रही हैं तो हम उसका
जैदी साहब, अवस्थी
जिन्होंने थाना फूंक
समर्थन करेंगे।
जी, यहाँ
दिया, सिर्फ पचास,
ये आप करते हैं, ये आपका होगा, ये
यहाँ तो मुद्दा ये है ही नहीं, आप लोग एक
सिर्फ पचास।
आपका रुख है, ये आपका रुख है।
दूसरे पर सिर्फ आरोप लगा रहे हैं। मैंने आपसे जो सवाल पूछा उसका जवाब आपने नहीं दिया, आपने कुछ चीजें लिख रखी हैं उसका जवाब आप दे रहे हैं, मैं जो सवाल पूछ रही हूँ आप उसका जवाब
मैं नहीं लिखता हूं कोई चीज।
अब ये कह रहे हैं
दीजिए। सोमनाथ जी, जरा मैं आपसे उम्मीद ये कर रही हूँ, सीधा सवाल पूछूंगी, आप उसको हाँ या ना में जवाब दे दीजिएगा, क्योंकि आपको बहुत कम मौके में मिले हैं और इसलिए मैं चाहती हूँ कि तीन चार सवाल मैं आपसे ही पूछूं।
नहीं,
क्या बंगाल में BJP की अगर रैली होती तो वाकई वहां जो माहौल है वो बिगड़ जाता?
डेफिनेटली इतिहास है। सुप्रीम कोर्ट ने 1992 में सुप्रीम कोर्ट ने ये लोग, एक मिनट, एक मिनट मैडम, 1992 में ये लोग सुप्रीम कोर्ट में रिटर्न दिया था, वहां पर कर सेवा नहीं होगा अयोध्या में, ये लोग कर सेवा किया, वहां पर बाबरी मस्जिद तोड़ा, रिटर्न दिया था, कुछ नहीं करेंगे।
हाँ, तो क्या, तो क्या आप ये ठीक है, ठीक है, हम्म, अच्छा, एक एक चीज सोमनाथ जी, ज्यादा लोग आने वाले थे क्या?
इसका इतिहास कहते हैं, इनका इतिहास कहते हैं, इसके इतिहास कहते हैं।
जरा एक मिनट मेरी जानकारी के लिए बता दीजिए सोमनाथ जी, ज्यादा लोग आने वाले थे, तादाद बहुत लोग, बहुत ज्यादा लोग आने वाले थे क्या रैली में?
नहीं नहीं नहीं, पंद्रह सौ, एक रैली में पंद्रह सौ से ज्यादा नहीं आएंगे। लेकिन हाँ, ये लोग कोई बिहार से लेकर आएंगे, झारखंड से लेकर आएंगे, असम से लेकर आएंगे।
तो 1500 लोगों को हैंडल नहीं किया जा सकता है वहां पर सरकार के प्रशासन के द्वारा।
चुने नहीं, हैंडल किया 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 जा सकते हैं ना मैडम, लेकिन किया तो जा सकता है, लेकिन एक दंगा एक दंगा लगाने के लिए दस आदमी काफी।
हम्म।
आपने नहीं देखा मैडम, वहां पर दस लाख आदमी बुलंदशहर में जमा हुआ था मुस्लिम, सिर्फ दो सौ के तीन सौ हिंदू गाय लेकर बोला ये गोरू का मार दिया, जाके वहां पर दंगा लगाने का कोशिश किया, सुबोध सिंह को मार दिया मैडम, दंगा लगाने के लिए, दंगा लगाने के लिए पंद्रह सौ नहीं नहीं दंगा लगाने के लिए मैडम, दंगा लग, आप लोग मैं मैं बता रहा हूं, पीएम बनाने का, पीएम बनने का ख्वाब नहीं देख रहा है, एक ही ख्वाब देख रहे हैं, कैसे भी करके ये कम्युनल BJP और आरएसएस के दिल्ली से हटाना चाहते हैं।
सोमनाथ जी, सोमनाथ जी, जो Mamata Banerjee 1500 लोगों से नहीं निपट सकती है, वो देश कैसे संभालेंगी? पीएम बनने का ख्वाब देखती हैं वो।
Mamata Banerjee पीएम नहीं, पहले ये कम्युनल और देश का खतीकारक ये BJP और आरएसएस का हटाने का सपना देख रहे हैं, और कुछ नहीं मैडम, पीएम कोई भी बने
सुधांशु जी, 1500 लोगों को नहीं यहाँ पर संभाल सकती हैं तो देश आपको लगता है संभाल लेंगी? क्योंकि ख्वाब है उनका पीएम बनने का, कई मौकों पर हमने देखा है।
नहीं, नहीं संभाल सकते नहीं, ये लोग पांच आदमी को लेकर भी दंगा बना, बना सकते हैं ये लोग।
सोमनाथ जी, सुधांशु जी, आप सुधांशु जी से सवाल है।
देखिए, इन्होंने जो भी आशंकाएं व्यक्त की थी, सोमनाथ जी जो ने जो भी आशंकाएं व्यक्त की थी वो आशंकाएं नहीं, पूर्वाग्रह थे।
हम्म।
इसीलिए आप न्यायालय के धरातल पर चारों खाने चित्त गिरे, उसके आप कोई भी सबूत नहीं पैदा कर सके या सब बता सके। और मुझे बड़ा आश्चर्य लग रहा है, ये कह रहे हैं किसी को बिहार से लाएंगे, किसी से झारखंड से लाएंगे। वो लोग जो बांग्लादेश से लाए हुए लोगों के लिए झंडा गाड़ के खड़े हैं, वो लोग जिनके लिए बाकायदा वो वीडियो क्लिप अवेलेबल है जिसमें कि ये कहा जा रहा है, रोहिंग्या लोग कह रहे हैं ये मोदी का गुजरात नहीं, ये ममता का बंगाल है।
ये पाकिस्तानी बना दीजिए ममता को, ममता को पाकिस्तानी अभी तो आप लोग चालू करेंगे, ममता देशद्रोही है, जमात का मुख है, Mamata Banerjee पाकिस्तानी है, है मैं हिंदू नहीं हूं, Mamata Banerjee हिंदू नहीं है, बंगाल में हिंदू नहीं रहते हैं, क्यों वो लोग BJP को वोट नहीं देते हैं?
मैं देखता हूं कि यहां पर कौन हाथ लगाता है। इसलिए यहां पर विषय कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं था, यहां मामला टेक्निकल नहीं पॉलिटिकल था।
ये तो सुधांशु त्रिवेदी अबू चालू कर देंगे, लेकिन ये सब कहने का बाद भी बंगाल में आप लोग स्टेप नहीं रख पाएंगे।
आप अमित शाह जी की यात्रा को रोककर भारतीय जनता पार्टी के नैसर्गिक राजनीतिक अधिकारों का हनन करना चाहते हैं, उन्हें कुचलना चाहते हैं।
मैं बता रहा हूं, ये रथ नहीं है, पहले तो बोलिए ये रथ नहीं है, ये एक वॉल्वो बस है जहां पर खाने पीने का सब बंदोबस्त है।
मगर याद रखिए सोमनाथ जी, अरे अपने ही उदाहरण से याद करिए, लेफ्ट ने किस कदर कुचलने की कोशिश की थी।
सुधांशु त्रिवेदी जी ये रथ नहीं है, रथ किसको कहते हैं? रथ, रथ किसको कहते हैं? वॉल्वो बस किसको कहते हैं मालूम है ना आपको? पता है ना, एक वॉल्वो बस में एसी वॉल्वो बस जहां पर रहने का, खाने का, पीने का, सोने का, धोने का
अरे भाई मैं मैं बोल लूं, सोमनाथ जी आप बोल रहे थे मैंने डिस्टर्ब नहीं किया था। सोमनाथ जी आप बोल रहे थे मैंने डिस्टर्ब नहीं
सोमनाथ जी,
सब बंदोबस्त है वहां पर।
किया था।
वो रथ नहीं है, वो रथ नहीं है सुधांशु त्रिवेदी जी, वो रथ नहीं है। पहले ये बात बोलिए, वो रथ नहीं है, एक वॉल्वो बस है।
सोमनाथ जी
सुधांशु जी,
देखिए, सोमनाथ जी मैं याद दिलाना चाहता हूं, आप अपने उदाहरण से देख लीजिए, ममता जी को कितना कुचलने की कोशिश की थी लेफ्ट ने। जैसा अभी उदाहरण में बताया, बाल पकड़कर खींचते हुए बाहर ले जाना नहीं, पुलिस ने इतना मारा था कि उनको मृत समझकर छोड़ के चले गए थे।
दबा पाया कोई?
अरे उसका पूरा शरीर में साठ से ज्यादा स्टिच है,
लोकतंत्र में कोई किसी को दबा नहीं पाता है।
सुधांशु जी,
उसमें क्या है?
लेफ्ट ने
सुधांशु जी,
इसको लड़ाई कहते हैं सुधांशु जी, इसको लड़ाई कहते हैं।
सिंगूर और नंदीग्राम में जाकर अपने पार्टी कैडर के थ्रू गोलियाँ चलवाई
ठीक है, सुधांशु जी
Mamata Banerjee कभी
और उसके बाद वो
एक
कोर्ट में नहीं गया,
उखड़ गए।
बात बताइए, आखिरकार
कभी
इसलिए आप भी याद
BJP
कोर्ट में नहीं गया।
रखिए, आप
जो यात्राएं निकालना
जब सिंगूर का
भी अच्छी
चाहती है, रैली करना
आंदोलन हुआ था, जब
तरह याद रखिए कि जो
चाहती है, तो उसी से
नंदीग्राम का आंदोलन हुआ
शख्स
खतरा क्यों होता
था,
उससे पहले
है?
Mamata
यहाँ तख्त नशीन
केरल में भी लेफ्ट सरकार
Banerjee कोर्ट में नहीं,
था उसको भी
यही आरोप लगाती
छब्बीस
खुदा होने का इतना
रही है
दिन हंगर
ही यकीन था।
सबरीमाला
स्ट्राइक किया,
ये मत सोचिए कि
मंदिर केस पर।
अनशन किया, अपना जीवन,
लोकतंत्र में आज चाबी
सुधांशु जी
अपना जीवन बाजी लगाया
आपके हाथ में आ गई है
एक मिनट,
था उन्होंने।
तो आप इसके मालिक बन गए हैं।
सोमनाथ जी
ऐसा कोर्ट में नहीं भगा,
आप मकान मालिक नहीं, आप
आपसे मैंने सोमनाथ जी सवाल
Mamata Banerjee ने कभी कोर्ट में नहीं
किराएदार हैं,
पूछ लिया, आपका नाम
भगा,
इसलिए आपको इस
सुधांशु नहीं है,
अपना जीवन
मर्यादा का पालन
सुधांशु जी से बात करने
दाव पे लगा
करना चाहिए था।
दीजिए मुझे।
जो नैसर्गिक अधिकार
के Mamata Banerjee अपना सीपीएम को
सोमनाथ जी
संविधान ने सबको दिए, सब पार्टियों को
हटाया। कोर्ट, कोर्ट से
मैं
दिए, वो दूसरी पार्टियों को
कब भरोसा से Mamata
रोक दूं सबको, आप अकेले
देना चाहिए था।
Banerjee
और कल्पना करिए किसी
बोल लीजिए, पहले रख लीजिए पक्ष।
कभी पॉलिटिक्स नहीं किया,
भाजपा शासित राज्य में हुआ होता तो क्या होता? अरे आपने कह दिया होता अघोषित
सोमनाथ जी एक मिनट, सुधांशु जी,
कभी पॉलिटिक्स Mamata Banerjee ने आपको
इमरजेंसी लग गई।
सुधांशु जी आप मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
आप ही नहीं बताया। Mamata Banerjee कभी कोर्ट का भरोसा से यहाँ पर सीपीएम का एक नहीं लड़ा।
सुधांशु जी दुविधा क्या है? दुविधा यह है कि आखिरकार ऐसा क्यों है कि BJP की रैलियों से ही खतरा होता है, BJP की यात्रा जो निकल रही है उसी से खतरा रहता है। केरल में भी लेफ्ट सरकार है, वो भी आरोप लगा रही है, क्यों हो रहा है सर ऐसा?
कर्नाटक में भी ऐसा हुआ था।
आवाज कट गई।
सुधांशु जी आपसे सवाल था।
देखिए, इसके पीछे एक कारण है।
हम्म
वो कारण यह है कि आज भारत की राजनीति में एक युगांतर स्थापित हो गया है। जैसे किसी जमाने में कांग्रेस वर्सेस रेस्ट की राजनीति होती थी, आज BJP वर्सेस रेस्ट की राजनीति है। इसलिए मैं कहना चाहता हूं, उस केरल में जहां विधानसभा में हमारा एक विधायक है, वहां भी मुकाबला हमसे है। उस उत्तर प्रदेश में जहां सवा तीन सौ है, वहां भी मुकाबला हमसे है। वह कश्मीर घाटी जहां हमारा एक भी विधायक नहीं है, वहां मुकाबला हमसे है। वह पश्चिम बंगाल जहां हमारे दो सांसद हैं, वहां भी मुकाबला हमसे है। यह केवल इसलिए हो रहा है, हम सत्ता में हो या प्रतिपक्ष में हो, प्रभावी हो या नगण्य हो, भारत की राजनीति का
सुधांशु जी, देश में जहां पर भी दंगा होते हैं एक नाम कमान होते हैं वो BJP. सुधांशु जी आपको बताइए,
जैदी जी,
केंद्र भारतीय जनता पार्टी बन गई है।
देश में जहां पर भी दंगा होते हैं एक पार्टी कमन नाम रहते हैं वो है BJP.
यह निष्कर्ष स्पष्ट और विशिष्ट रूप से इसमें दिखाई पड़ रहा है।
वहां पर Mamata Banerjee चीफ मिनिस्टर हो सकते हैं, वहां पर अखिलेश यादव चीफ मिनिस्टर हो सकते, हो सकते हैं। आप बताइए क्यों जहां पर भी इंडिया में दंगा होते हैं वहां पर BJP एक नाम कमन क्यों होते हैं? इसका आंसर दीजिए। क्यों हर जगह BJP का नाम कमन होते हैं जहां पर भी दंगा होते हैं इंडिया में?
जैदी जी
एक कमन पार्टी that BJP.
ठीक है, सोमनाथ जी हो गया आपका ना, एक मिनट रुक जाइए, जैदी जी भी हैं हमारे साथ।
सोमनाथ जी, मैं बताना चाहता हूं, सन सड़सठ का सूरत का दंगा,
आपके समर्थक
सुधांशु जी एक मिनट, मैं जवाब ले लूंगी आपसे।
1993 का मुंबई का दंगा, चौरासी का भिवंडी का
जैदी जी
सोमनाथ जी, आपके आपके समर्थक जैदी साहब बैठे हुए हैं यहाँ पे।
दंगा, चौरासी के दिल्ली के दंगे, भागलपुर का उन्नीस सौ नवासी का दंगा, मेरठ का उन्नीस सौ सत्तासी का दंगा, कौन था इस समय सत्ता में?
और आप देखिए रिपोर्ट कहते हैं जितना दंगा हुआ फायदा आपका हुआ, जहां पर भी दंगा हुआ सब फायदा
ये सब देश के इतिहास के सबसे भयानक दंगे हैं।
जैदी साहब,
आपका हुआ। आप देखिए रिपोर्ट देखिए, आप रिपोर्ट देखिए, रिपोर्ट में कहते हैं जहां पर भी दंगा हुआ वहां पर BJP का फायदा हुआ।
जवाब दीजिए मुझे।
और इसीलिए आप लोग जानते हैं 2002 में गुजरात दंगा करने के बाद आज भी वहीं पर BJP राज करते हैं।
ठीक है, एक मिनट, ठीक है, आप दोनों ने अपना पक्ष रख लिया। जैदी साहब, क्या आपको लगता है कि ममता सरकार मुस्लिम
आप देखा है यूपी में दंगा लगाने के बाद 80 से 70 सीट
अरे साहब,
तुष्टिकरण की
आप लोगों को मिला
मैंने तो वो
राजनीति कर रही थी?
है। आप लोग जानते
दंगे बताए जिस समय BJP
देखिए,
हैं सिर्फ
की कोई
BJP राह
दंगा लगा
हैसियत नहीं थी।
से
के आप
हाँ।
भटक।
के हुए
मैंने सड़सठ अस्सी
आप पूछेंगी ममता सरकार के बारे में ये जवाब देंगे BJP
लोगों का एक समूह है। एक सुन
नहीं सुन लूं मैं, एक सेंटेंस
सरकार के बारे में।
सुन लीजिए, सुन
सुन लूं फिर मैं खुद ही रोकूंगी इन्हें,
अरे लिखा ही वही है
लीजिए,
मेरे सवाल का
इन्होंने तो।
सुन लीजिए।
जवाब दें।
ये तो ये तो लिख लिख के लिख के बोलते हैं ना ये तो।
BJP, सुन लीजिए, BJP राह से भटके हुए लोगों का एक झुंड है। इनके पास देश की कोई हमदर्दी या देशभक्ति
जैदी साहब आज
देखो हंसी आ जाती है
की भावना नहीं है।
आप सोच के आए हैं,
इनको, हंसी भी आ जाती है इनको।
मैं
आज आप सोच के
ये बोलते ये
सोच के नहीं आता हूं।
आए हैं, मैं जो
सुन लीजिए,
बोलते हुए
सवाल आपसे पूछूंगी आप अपना एक आपने रटा रटा।
देखिए, सुन लीजिए एक मिनट। आप जानती हैं मैं एक शब्द लिख के नहीं लाता घर से। जो यहां नफरत उगलते हैं उसका एंटीबायोटिक डोज जरूर यहां बनाता हूं और वो लिखता हूं ताकि उसे कहना चाहिए जो एंटीबायोटिक इन्होंने जहर उगला उसे बदल लूं।
नहीं, यही लिखते हो आप। आप तो रट के आते हो और लिख लेते हो यहाँ पर। नहीं नहीं, वो जो आप रट रट के आते हो, ओहो।
नजर डाली, सुन लीजिए, एक शेर लिख देता हूं। नजर डाली अगर किसी ने मेरे हिंदुस्तान पर, हमारा वादा है देश के दुश्मनों तुम्हारी हस्ती मिटा देंगे।
वाह,
जो BJP के लोग ये एंटी ये जहर उगलने का काम कर रहे हैं, ये अगर पचास कहीं इकट्ठे हो जाते हैं, ये इनका चरित्र है, तो पुलिस थाना फूंक देते हैं, एसओ की हत्या कर देते हैं, ये इनका चरित्र है। अब ये कहते हैं कि साहब और दंगे भी हुए, मालूम है दंगे हुए, लेकिन एक कौम को सलूट करता हूं, दूसरी कौम को कहता हूं हिदायत हासिल करो। सरदारों को सलूट करता हूं, एक चौरासी हुआ, ना भूलते जालिम को भूलते ना भूलने देते हैं।
ठीक है,
और ये मुस्लिम कौम है जिसके सौ चौरासी हुए, मलियाना, हाशिमपुर, मुरादाबाद, भिवंडी, भागलपुर, ये भूल जाते हैं, इनका हाफजा ही खराब नहीं है।
यस,
अगर ये जालिम के खिलाफ बोले तो ये जुल्म नहीं होगा।
ठीक है, ठीक है जैदी,
और जुल्म करने वाले यहाँ जो है वो एक ही एक एक विचारधारा के लोग हैं, और वो है मनुवादी विचारधारा, जो देश के
अवस्थी जी, ठीक है जैदी जी,
ओ
दुश्मनों की एक झुंड है।
ठीक है अवस्थी जी,
एक सिंपल सी बात है, सामान्य सी बात यह है कि 30 साल के वाम शासन में वहां पर क्यों उखाड़ फेंक दिया? अगर इतनी आपके उदात्त राय थी, उदा, इतनी अच्छा, ओ पंद्रह साल तो भी BJP मध्य प्रदेश में हो गए, छत्तीसगढ़ में हो गए, गुजरात में हो गए।
सैंतीस साल एंटी इनकम्बेंसी, आप तो पांच साल नहीं रुक पाते। कहां? त्रिपुरा में बत्तीस साल, सैंतीस साल, और सारे चोरों की मंडली जब इकट्ठी हो जाती है, नक्सलवादियों की, Mamata Banerjee की, कांग्रेस की, तो करेगा क्या इंसान?
एक सेकंड, वाह वाह,
इंसान इकट्ठा होता है, बैंक डकैत बैंक डकैती करने के लिए जाता है तो चार चार सारे जातियों के इकट्ठे हो जाते हैं, डकैती डालनी है।
देखा महागठबंधन, महा आज इन्होंने महा महागठबंधन की परिभाषा बता दी इन्होंने आज।
लेकिन आम इंसान, शरीफ आदमी किंतु परंतु नहीं होता है। ये आपकी परिभाषा बता रहा हूं।
आज महागठबंधन की परिभाषा बता दी कि सब इकट्ठे हो जाते हैं, सारे चोर डकैत इकट्ठे हो जाते हैं।
हाँ। देश को लूटने के लिए इकट्ठे हुए भी सुन लीजिए, नहीं ऐसा नहीं है।
अभी देखो हंसी भी आ रही है इनको। हाँ नहीं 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 बिल्कुल। और क्या, अभी आपने कहा, अभी आपने कहा कि सारे चोर डकैत, सारे चोर डकैत, सारे चोर डकैत, सारे चोर डकैत इकट्ठे हो जाते हैं।
चालीस पार्टियां किसके साथ है? त्रिपुरा में आप किसके साथ है जो झंडा नहीं मानता? कश्मीर में किसके साथ थे जो नहीं मानता?
अभी आपने कहा ना, मैं बीच में नहीं बोला ना, आपने कहा अभी कि सारे चोर डकैत इकट्ठे हो जाते हैं, आपने कहा ना, आपने कहा चोर डकैत भ्रष्ट दंगेबाज सब इकट्ठे हो जाते हैं।
पंजाब में किसके साथ थे जो संविधान जलाता था? त्रिपुरा में किसके साथ है? आसाम में किसके साथ है? ये सारे आतंकवादी संगठन आपके साथ है।
आपने आज, आपने आज महागठबंधन की परिभाषा दे दी, महागठबंधन को आज आपने डिफाइन कर दिया।
हमारे ऊपर एक भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लग सकता। हम देश के लिए जीते हैं, देश के लिए मरते हैं। आप सत्ता के लिए जीते हैं, सत्ता के लिए मरते हैं, देश आपके लिए सर्वोपरि नहीं है।
जैदी साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अब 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 आपका देश, अब आपके देशभक्ति के बारे में बता दूं।
अर्पिता जी आपको एक बता देता हूं और इनके सामने बोल रहा हूं, उन्नीस सौ बासठ में चीन ने भारत पर आक्रमण किया। ये कहते हैं चीन ने नहीं किया, भारत ने चीन पर आक्रमण किया, इनकी ये थ्योरी थी, आज भी है। उसके उस समय एक सेकंड बीच में नहीं बोलना।
बताया ना, मेरे देश की तरफ जो बोलेगा उसकी आग निकाल लेंगे।
और उस समय क्या हुआ कि उस समय हुआ कि भारत का नौजवान, भारत
ये तो बतला दो अंग्रेजों के अवशेष, ये बताओ ना अंग्रेजों के अवशेष। उन्नीस सौ उन्नीस सौ तैतालीस से बयालीस से लेके सैतालीस तक अंग्रेजों की जो फटी हुई पैंट थी उसकी चड्डी पहनने वालों, ये बताओ कि अंग्रेजों की गोद में बैठ के क्या करते थे आप?
बताता हूं, अब बता, अब सुन लो, अब सुन लो ना, अब सुनो सुनो, आपने आप सवाल, अब सवाल किया तो सुन लो।
सारे क्रांतिकारियों के खिलाफ बोलते थे आप, देश की आजादी के खिलाफ थे, आप स्वतंत्र आंदोलन के खिलाफ थे।
देखो अब ये सुनेंगे नहीं क्योंकि सच इनको सुनना पड़ेगा। तो उन्नीस सौ बासठ में क्या हुआ कि भारत के नागरिकों ने अपनी फौज के लिए रक्तदान करना शुरू किया। कम्युनिस्ट पार्टी ने ऑफिशियली ये स्टेटमेंट दिया कि कम्युनिस्ट पार्टी का एक भी कार्यकर्ता भारत की फौज के लिए रक्तदान नहीं करेगा।
किसी कम्युनिस्ट पार्टी ने ऑफिशियली बयान नहीं दिया, नहीं दिया। झूठ बोलते आप, झूठ बोलते, झूठ बोलते, हमारे यहां नहीं होता ऐसा।
इसके लिए इन्होंने माफी मांगी उन्नीस सौ बासठ के लिए, अब उन्नीस सौ बयालीस के लिए सार्वजनिक रूप से उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन में कम्युनिस्टों ने अंग्रेजों का साथ देने के लिए माफी मांगी, तीन बार के लिए माफी मांगी इन्होंने, उन्नीस
एक सेकेंड,
भारत छोड़ो आंदोलन, अरे हमने किया, माफी तो देश में तुम मांगो, तुम मांगो।
सौ बयालीस के लिए, उन्नीस सौ बासठ के लिए और उन्नीस सौ पिचहत्तर में इमरजेंसी का समर्थन के लिए। This is a documentary proof. आप मेरे ऊपर मुकदमा कर दीजिए अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो।
एक सेकेंड, ठीक है।
कम्युनिस्ट पार्टी ने तीन बातों के लिए माफी मांगी सार्वजनिक रूप से।
आप लोगों ने अपने अपने मन की बात, एक एक
ये है आमिर
इमरजेंसी के लिए
सेकेंड, जैदी साहब,
हैदर जैदी, ये है आमिर
मांगी गई है,
फारूक जी भी हमारे साथ है, बहुत देर से वो शांत बैठे हुए हैं।
हैदर जैदी, जनता देख लो आप।
फारूक जी,
इमरजेंसी पे बहस करा लो।
आमिर हैदर जैदी वो व्यक्ति है जिसने चीन का
इमरजेंसी में सत्रह महीने की
ममता
साथ दिया,
थी, यहाँ साढ़े
सरकार जिस तरीके से मुस्लिम तुष्टिकरण कर
1942 में अंग्रेजों का साथ
चार साल की
रही है, एक मिनट
दिया
इमरजेंसी झेल रहे हैं भाई,
अवस्थी जी,
और माफी मांगी।
पूरा देश में झेल रहा। आज तो इमरजेंसी भी नहीं है। मणिपुर के एक पत्रकार ने जरा सा लिख दिया, एक साल के लिए जेल चला गया, ये इमरजेंसी नहीं है, इसे क्या कहेंगे आप?
किसने दिया?
एक
एक
पत्रकार अपने नहीं लिख सकता।
जैदी साहब, एक सेकेंड, फारूक जी,
मिनट, को, कोर्ट ने भेजा? किसने भेजा?
किसने? आपने भेजा,
आप दोनों को रोकना चाहूंगी,
कोर्ट ने भेजा? नहीं, कोर्ट ने नहीं भेजा।
आपने भेजा,
रुक जाइए।
कोर्ट में न्यायालय से फैसला आया क्या?
देखिए ये
न्यायालय से फैसला आया,
नहीं, एक सेकंड, न्यायालय से
आपस की लड़ाई मत बनाइए, मुद्दे
पत्रकार लिख नहीं सकते।
क्या ये किस तरीके से
मुद्दे से आप
कौन सा है,
न्यायालय के बारे में बोल रहे हैं?
नहीं।
ये न्यायालय के बारे में कैसे बोल रहे हैं इनको? मतलब I I just can't be I just can't be part of
कैसे बोल रहे हैं? सबरीमाला पे आप मानोगे नहीं,
जैदी साहब,
this debate. ये जिसको न्यायालय ने भेजा, कहते क्या होता है न्यायालय?
सबरीमाला पे आप मानोगे नहीं, सबरीमाला पे आप मानोगे नहीं,
This is this is the way, this
Zaidi साहब,
न्यायालय मानते हैं आप।
is the way, this is the way,
न्यायालय का रिस्पेक्ट करिए और एक बार जरा
पांच जज निकल के
this is the way.
अपने आप को
I
कहते हैं सुप्रीम कोर्ट को
सुनिए, आप क्या
just can't be the part
बचा लो,
बोल रहे हैं, एक बार जरा सुनिए,
of this debate जिसमें जिसमें
आरबीआई को हमने खत्म कर
शब्दों
न्यायालय को ये कहा
दिया,
की
जाए कि क्या होता है
सीबीआई
मर्यादा बनाए
न्यायालय।
क्या करती है?
रखिए। मैं फारूक साहब के पास जाना
न्यायालय वो फैसला देता है, उसी हिसाब से एजेंसियां
न्यायालय
चाहूंगी, एक मिनट रुक जाइए आप दोनों, फारूक साहब के पास जाना चाहूंगी।
कहती है।
फारूक जी, क्योंकि हाईकोर्ट लगातार ये कहता रहा है कि ममता सरकार तुष्टिकरण कर रही है, अल्पसंख्यक तुष्टिकरण कर रही है, इसका क्या तोड़ है, कैसे निपटा जा सकता है इससे?
आप, आप ये जो स्टेटमेंट है ये कंटेम्प्ट है। आप एक ऑर्डर से पढ़ के दिखा दीजिए कि जहां हाई कोर्ट ने ये कहा है कि ममता गवर्नमेंट तुष्टिकरण कर रही है, दिखाइए आप मुझे, मैं आपको चैलेंज करता हूं।
अपीजमेंट कहा उसने?
अरे फारूक
मूर्ति विसर्जन अपीजमेंट
पूरा जजमेंट पढ़ा
जी, आप मानने को तैयार
कहा?
मैंने, मैंने
आप
नहीं होते हैं।
कोर्ट के बारे, सुनिए सुनिए मेरी
पढ़ लीजिए, आप चलो।
अवस्थी जी बता दीजिए जरा,
बात सुनिए,
ये ऐसा
बता दीजिए इनको।
सुनिए, अब लो मैं
ऐसा है फारूक जी, फारूक जी,
फारूक जी
आपको
फारूक जी, with due respect,
आप
चैलेंज कर रहा हूं, आप दिखा
with due
नहीं, वो सही कह
दीजिए, आप दिखा दीजिए कहां बोला है।
respect, आप हाई कोर्ट, Calcutta high court के फैसलों की आज जाकर के पढ़ लीजिएगा जो
सुनिए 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 सुनिए
BJP की रैली थी, ममता ने बैन लगाया, इसमें उसमें मुसलमान कहां से आ गए बीच में?
उन्होंने पश्चिम बंगाल सरकार के के बारे में दिए। मैं खिलाफ भी नहीं बोल रहा, मैं खिलाफ भी नहीं बोल रहा जो पश्चिम
बिल्कुल गलत।
अरे भारत छोड़ो आंदोलन के विरोध करने वालों, अंग्रेजों के तलवे
बंगाल सरकार के बारे में दिए। उन्होंने कहा appeasement, this is height of appeasement. आप जाकर के पढ़ लीजिएगा।
ये गैर रजिस्टर्ड इंसान क्या झूठ क्यों बोलते हैं?
चाटने वालों, अरे सुन तो लो,
तुम देश में
पर्सनल अटैक नहीं है। जैदी जी,
भारत
पंजीकृत नहीं हो,
भारत छोड़ो आंदोलन, गांधी जी
का नागरिक होने को गैर रजिस्टर्ड
जैदी जी ऐसी बात नहीं।
का विरोध करने
तुम
कहते तुम?
वालों, नाथूराम
रजिस्टर्ड ही नहीं हो,
रोहिंग्या तुम्हारे लिए रजिस्टर्ड है,
गोडसे के पूजने
तुम
तुम
अरे
वालों,
पंजीकृत नहीं हो देश में।
रजिस्टर्ड हो रोहिंग्या
हम रजिस्टर्ड है।
नाथूराम गोडसे की मंदिर बना
जैदी साहब
रोहिंग्या तुम्हारे लिए रजिस्टर्ड हो,
के आरती करने
जैदी साहब
रोहिंग्या
पंजीकृत नहीं हो यार,
वालों,
तुम्हारे लिए रजिस्टर्ड हो।
पहले
हँसते हो फिर
जैदी साहब,
सावरकर
पंजीकृत कराओ,
ऊपर से, हँसते
जैसों से माफी
एक मिनट, फारूक जी
हो ऊपर से।
मंगवाते उनको वीर कहने वालों,
पहले अपने आप को पंजीकृत कराओ, आप
ठीक है,
अरे डूब
रजिस्टर्ड नहीं है इस देश के अंदर।
आप जैदी
मरो, शर्म
आरएसएस वो
साहब, जैदी साहब,
करो,
संस्था है जो रजिस्टर्ड
जैदी साहब
आप देश के दुश्मन
नहीं है, ये
रिक्वेस्ट है आपसे, एक मिनट रुक
हो,
प्रूफ नहीं कर सकते ये आरएसएस
जाइए।
हिंदुस्तान के
फारूक जी एक
के मेंबर है।
दुश्मन हो आप लोग, आप
मिनट, फारूक जी,
गैर रजिस्टर्ड लोग आके
सिर्फ दंगा
जैदी जी एक
बोलते हैं।
कराना जानते हो, सिर्फ दंगा कराना जानते हो।
मिनट, फारूक जी, हाँ फारूक जी आपसे ही बताइए।
जी जी, मैं दो बातें कह रहा हूं सिर्फ। मैं ये कह रहा हूं लोकतांत्रिक मूल्यों को हाई कोर्ट ने ऊपर किया है, रैली वैली पे रोक नहीं लगनी चाहिए। पर देश को ये सवाल, ये देश के जहन में और दिमाग में आता है कि ये भाजपा वाले ये जहां कोर्ट में अंडरटेकिंग देके वायलेट कर देते हैं, तो आतंक का दूसरा नाम भाजपा है। ये जहां जाते हैं इनको काम सिर्फ बांटना है, हिंदू को बांट दो, मुसलमान को बांट दो, दलित को बांट दो, ब्राह्मण को बांट दो, ठाकुर को बांट दो।
फारूक जी एक बात बताइए, फारूक जी एक बात बताइए,
ये नफरत की राजनीति करते हैं और नफरत की राजनीति का
फारूक जी जो आज BJP के साथ हुआ है वो किसी भी दल के साथ हो सकता है। आप एक वकील
देखिए फारूक
विरोध करते हैं हम लोग,
है, क्या आपको अब डर नहीं
जी, आप कह रहे हैं
और ये
लग रहा है?
आतंक का दूसरा नाम, अरे
रैली करें।
अब डर नहीं लग रहा है सर?
आतंकवादी, देखिए मैं एक चीज याद दिलाना चाहता हूं
आप बात ही नहीं समझ रहे हो, मैं कह रहा हूं ये आतंक का दूसरा नाम है, ये आतंक का नाम, ये दंगे कराते हैं, ये
अर्पिता जी, मैं एक बात बताना चाहता हूं, सुनिए।
रुकिए फारूक जी, सुधांशु जी बोलिए।
इंस्पेक्टर को मरवा देते हैं।
हाँ फारूक जी सुनिए, आतंक का दूसरा नाम।
बुलंदशहर में इनके लोगों ने इंस्पेक्टर को मार दिया, शहीद कर दिया, और आज तक वो बजरंग दल का दूसरा आदमी अरेस्ट नहीं कर पाया।
यदि भारत के इतिहास में किसी राज्य की विधानसभा ने किसी आतंकवादी के पक्ष में सर्वसम्मत प्रस्ताव पारित किया तो मार्च 2006 में केरल की विधानसभा में कांग्रेस और कम्युनिस्ट दोनों ने मिलकर कोयम्बटूर हमले के मुख्य आरोपी जो तमिलनाडु की जेल में बंद था मदनी, उसके पक्ष में कहा कि उसको छोड़ दिया जाए।
अरे आप, आप अगर आतंक का पर्याय तो हैं। आपने 1942 में महात्मा गांधी का विरोध किया, आपने महात्मा गांधी का हत्या की, आपने हाथ हाथ आपने भारत के राष्ट्रपिता की हत्या की, और आपको मैं चैलेंज करता हूं कि आप कहिए नाथूराम गोडसे मुर्दाबाद, आप कहिए अरे अफजल गुरु मुर्दाबाद, आप कहिए, आप कहिए नाथूराम गोडसे मुर्दाबाद।
आतंक का दूसरा नाम। अफजल गुरु के लिए बेचारा कहने वाले, याकूब मेनन की जुडिशियल किलिंग कहने वाले, हाफिज को साहब कहने वाले, ओसामा को जी कहने वाले, जाकिर नायक को शांति का मसीहा कहने वाले, इशरत जहां को बेटी कहने वाले, वाह वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, ये आतंक के पर्याय नहीं है आतंक का।
आप नाथूराम गोडसे को पूछने वाले हैं, आप नाथूराम गोडसे की आरती उतारिए, आप नाथूराम गोडसे की आरती उतारिए और नाथूराम गोडसे के मंदिर बनवाइए और नाथूराम गोडसे की पूजा कीजिए, आपको तृप्ति मिलेगी, आपको आशीर्वाद मिलेगा।
अरे मैं तो कहता हूं, अरे मैं कहता हूं नाथूराम गोडसे ने वो क्या गलत किया?
आप अरे आपने तो राष्ट्रपिता को मार दिया, आपकी सोच ने महात्मा गांधी को मार दिया।
आप कहिए कि कांग्रेस ने जो भग, जो राम राज्य महात्मा गांधी का दर्शन था उसे छोड़कर गलत किया।
आप भारत के दुश्मन हो, आप भारत के दुश्मन हो। आपने 1942 में आपने महात्मा गांधी का विरोध किया, आपने अंग्रेजों की जूतियां चाटी, अंग्रेजों की गुलामी की, अंग्रेजों के पक्ष में आपने, अंग्रेजों के पक्ष में आपने कोर्ट में गवाही दी और आपने कहा
कहिए कांग्रेस ने उस राम राज्य के नाम पर जो 2007 में भगवान राम को काल्पनिक कह दिया तो कह दिया महात्मा गांधी का दर्शन ही गलत था। फारूक साहब जवाब दीजिए। अरे भैया अंग्रेजों की
फारूक साहब इतना
कि मैं
गुलामी
मत, फारूक साहब
ब्रिटिश साम्राज्य
तो ये समझ
बहुत एक्साइटेड
का
लीजिए,
मत होइए प्लीज।
नौकर बन के
एक कांग्रेस का
फारूक,
रहूंगा, लॉयल
नेता बताइए, मैं उसको चुनौती
फारूक, फारूक इतना
बनूंगा।
देता हूं जो
एक्साइट मत हो
अरे यही लिखा है।
अंग्रेजों की गोली से मारा गया हो।
प्लीज।
अरे सुधांशु
कुछ
एक बताइए
भाई, अरे
बशीरहाट और
जिसको फांसी हुई हो, एक
चले जाओ, देख लो,
मुर्शिदाबाद के बारे में भी बोल दो,
बताइए जिसको काला पानी हुआ हो,
अरे ये गुलामी छोड़ दो,
कुछ
जवाब दीजिए।
अरे भारत का, भारत को बनाओ, देश को बनाओ, देश की बात करो, ये मत
बशीरहाट और मुर्शिदाबाद के बारे में जानकारी है आपकी? कुछ मूर्ति विसर्जन के बारे में जानकारी है? कुछ हनुमान जयंती और सरस्वती पूजन के बारे में
ठीक है,
करो, ये मत करो सुधांशु भाई, ये।
जानकारी है? कुछ बोल दो, दो शब्द बोल दो, दो शब्द उसके बारे में भी बोल दो फारूक।
तो कुल मिला के यहाँ पर BJP को हरी झंडी मिल गई है, अब BJP रैली निकाल सकती है। मायावती का डर था क्या वाकई इसके पीछे, ये भी एक सवाल है, क्योंकि रोका गया जिस तरीके से BJP को, कई सवाल यहाँ खड़े होते हैं।